कायर पाकिस्तानी आतंक वादियू ने एक बार फिर कश्मीर घाटी को लहू लहान करने की कोशिश की है उत्री कश्मीर के सोपूर में पाकिस्तान के कायर आतंक वादियू ने छिपकर वार किया भारतिये जनेता पार्टी जमू कश्मीर की सचिफ डॉक्टर फरीदा खान इस हमले में बुरी तरीके से घाइल हुई है वहीं एक काउंसलर नियाज एहमद और जमू कश्मीर पुलिस के बहदुर जवान मुश्ताग एहमद वीरगती को प्रापत हुए है पाकिस्तान कश्मीर को लहू लुहान करने की साजिश कर रहा है लगातार भारतिये सेना और जमू कश्मीर पुलिस जिस तरीके से पाकिस्तानियों का सफाया कर रही है कश्मीर घाटी से ये आतंकवादियों की बोखला हट है आज कश्मीर घाटी से तमाम आतंकवादी कमांडरों का सवाया हो चुका है और ये छुटबट घटने रात के अंधेरे में छिपकर वार करना छिपकर पीट पर वार करना गरनेड हमला करना ये पाकिस्तानियों की काईरणा हरकत है जिन आतंकवादियों ने इस घटना को जाम दिया है उनको मोत के घाट उतार दिया जाएगा किसी भी दुस्ताहस को करने वाले इन आतंकवादियों को बक्षा नहीं जाएगा शहीद जमू कश्मीर पुलिस के जवान मुश्ताक एहमत और राजनीतिक कारेकरता जो वहां शहीद हुए हैं उनको पूरा देश नमन करता है सलूट करता है और भगवान से प्रार्थना करते हैं कि वहां की बीडिसी चेयर्मेन और भारतिया जनद्दा पार्टी जमू कश्मीर की स्टेट सेक्रेटरी डॉक्टर फरीदा खान उनके स्वास्त की कामना करता हूं वहीं ये विश्वास दिलाता हूं कि चुन का सफाया करेंगे यह पाकिस्तानी आतंकवादी यह मोत के सोधागर हैं इन मोत के सोधागरूं का गिन गिन कर हिसाब लेंगे और चुन-चुन कर इनका कश्मीर घाटी से सफाया करेंगे झाल